LCM of 861 and 1353 using prime factorization method. तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। यहाँ पर हमें बिल्कुल एक सिंपल सा काम करना है, इनको इस प्रकार से एक साथ लिख देना है। उसके बाद हम अपने प्राइम नंबर से इनको डिवाइड करना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने कुछ आपके प्राइम नंबर लिख रखे हैं, two three five seven one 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 three one seven one nine. तो हम सर्वप्रथम देखते हैं कि आपका टू का डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे ये दोनों नंबर टू से डिवाइड नहीं होंगे, क्योंकि हम इसका यूनिट डिजिट देखें, इसका भी यूनिट डिजिट देखें तो वो क्या है आपका, इसका वन है, इसका थ्री है, जबकि टू से वे नंबर कंप्लीट डिवाइड होते हैं जिनका यूनिट डिजिट zero two four six eight इनमें से कोई हो। तो ये आपके यदि डिविजिबिलिटी के नियम याद है तो आपके लिए ये कैलकुलेशंस वगैरह काफ़ी आसान हो जाती है। तो देखिए हम टू से नहीं हो रहा तो थ्री के पास आए, थ्री का नियम चेक किया। थ्री का नियम क्या है, डिजिट का सम करने पर वो थ्री से डिवाइड होना चाहिए, तो यहाँ पर ये नियम लागू हो रहा है। तो मैं इसमें देखिए थ्री का डिवाइड करता हूँ जब आपका एट सिक्स वन में, तो थ्री का देखिए कुछ इस प्रकार से डिवाइड करेंगे हम, कितना टू टाइम चला गया, सिक्स आ गया, माइनस किया, यहाँ पे टू आ गया, सिक्स को यहाँ ले आए, कितना एट टाइम चला गया, ट्वेंटी फोर आ गया, माइनस किया, टू आ गया, इस वन को यहाँ ले आए, सेवन टाइम चला गया, ओके माइनस किया, जीरो आ गया, यानी टू एट सेवन आ गया। इसमें भी आपका थ्री का डिवाइड होगा, थ्री का डिवाइड किया, फोर टाइम चला गया, फाइव टाइम चला गया और वन टाइम चला गया। ठीक है, इसको आप ऐसे समझेंगे, हमने थ्री का डिवाइड किया इतने टाइम गया, इसको ऐसे समझेंगे थ्री का डिवाइड किया इतने टाइम गया। अब यदि हम दोबारा ध्यान से देखें तो यहाँ पर आपका थ्री का डिवाइड नहीं हो रहा है। यहाँ हम देखें तो इनका यदि हम सम करें तो ये कितना नाइन प्लस वन टेन आएगा, यानी टेन आपका थ्री से डिवाइड नहीं होता, यानी ये भी थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है। तो मैं आया फाइव के पास, तो फाइव का क्या नियम होता है, आपका यूनिट डिजिट ज़ीरो और फाइव होना चाहिए, तो यहाँ फाइव से भी नहीं हो रहा है, लेकिन ये देखिए सेवन से हो रहा है, कितना फोर टाइम और वन टाइम। यहाँ पर यदि इसमें हम सेवन का डिवाइड करें तो ये आपका सेवन से डिवाइड नहीं होगा, तो इसको जैसा है वैसा आगे शिफ्ट कर दो। उसके बाद देखिए हमें यहाँ पर देखना है कि कहीं आपका ये नंबर प्राइम नंबर तो नहीं है, कहीं ये आपका प्राइम नंबर तो नहीं है। इसकी जांच कैसे करते हैं, बिल्कुल सिंपल है। देखिए हम जानते हैं कि हम टू वन का यदि स्क्वायर करते हैं तो कितना आता है, फोर फोर वन आता है, और टू टू का यदि हम स्क्वायर करते हैं, देखिए आपका ये आ रहा है। तो यहाँ पर इसको यदि हम ध्यान से देखें तो ये आपका फोर फाइव वन से क्या है, छोटा है, जबकि ये क्या है आपका फोर फाइव वन से बड़ा है। तो हम इस कंडीशन को यहाँ पर लेते हैं। कोई भी नंबर प्राइम नंबर है या नहीं, इसकी जांच करने के लिए आपका गणित में कैसे होता है जांच। देखिए जैसे हमें हमने n का स्क्वायर किया और ये n का स्क्वायर किसी नंबर के नंबर से greater than and equal to condition के लिए हम लेते हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, ये जो आपका यहाँ पे n है ना जिसका स्क्वायर कर रखा, उससे छोटे प्राइम नंबर कौन से हैं उनके द्वारा इसको डिवाइड करके चेक करते हैं। यदि यह उनसे डिवाइड हो जाता है तो इसका मतलब ये आपका प्राइम नंबर नहीं है, अन्यथा ये प्राइम नंबर है। तो यहाँ पर हम वैसा ही करेंगे। यहाँ पर देखिए फाइनली हमें इसको ऐसा लिखना है, ट्वेंटी टू का स्क्वायर ग्रेटर देन आपका ये है। ट्वेंटी टू से देखिए छोटे प्राइम नंबर कौन से हैं, ये आपके सेवन तक तो हम चेक कर ही चुके हैं। इलेवन का चेक करेंगे तो इलेवन का हम चेक कर ही लेते हैं, इलेवन का नहीं जाएगा, या इलेवन का देखिए यहाँ पे इलेवन का जा रहा है, इलेवन का कितना आ, फोर टाइम गया, कितना आ गया दोस्तों फोर्टी फोर आ गया। यहाँ पे हमने माइनस किया वन आ गया, यहाँ से वन आ गया, कितना वन टाइम चला गया। ओके, तो इसमें आपका इलेवन का डिवाइड हुआ कितना फोर वन टाइम हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ये हमारे लिए आसान क्यों हुआ, क्योंकि हमें यहाँ से आइडिया लग गया है कि हमें कहाँ तक चेक करना, eleven one three one seven one nine तक ही चेक करना, उससे आगे चेक नहीं करना है क्या होता है, ठीक है। ओके, तो देखिए इलेवन का डिवाइड हो गया है, तो यहाँ पर इसमें तो हो गया लेकिन इसमें नहीं हो रहा है, इसको जैसा वैसा आगे शिफ्ट कर दो। अब देखिए फोर वन जो है आपका वो फोर वन से ही डिवाइड होगा, और फोर वन के लिए भी देखिए जांच कर लेते हैं कि कहीं ये आपका प्राइम नंबर है या नहीं है, इसकी कंफर्म करना चाहिए। जैसे इसका हमने कंफर्म किया तो ये आपका प्राइम नंबर नहीं निकला, ठीक है। तो इसका कंफर्मेशन के लिए देखिए मैं सेवन का स्क्वायर लेता हूँ, तब ये काम होता है। सेवन से छोटा प्राइम नंबर कौन है, टू थ्री फाइव, तो इनमें से ये किसी से डिवाइड नहीं हो रहा है, मतलब आपका ये प्राइम नंबर है। ओके, समझ आ गया। तो देखिए यदि ये प्राइम नंबर है तो फिर आपका खुद से ही डिवाइड होगा, ध्यान रखो। तो यहाँ पे फोर्टी वन का डिवाइड किया, वन टाइम चला गया, वन टाइम चला गया। आपका LCM क्या है दोस्तों, ये जो फैक्टर आया ना इनका multiplication three multiply seven multiply eleven multiply four one, इनका मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए जब इनका मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरा यह रिजल्ट निकलता है, रिजल्ट निकल रहा है। देखिए मल्टीप्लाई को आप आसान बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमने इलेवन का डिवाइड किया, कितना है फोर वन, यानी इलेवन मल्टीप्लाई फोर वन कितना है ये है, तो इसको यह लिख दो। उसके बाद देखिए यहाँ पे three multiply seven twenty one होता है, और ट्वेंटी वन देखिए कोई बड़ा नंबर नहीं, उसको मल्टीप्लाई कर दो आसानी से हो गया, कोई ट्रिक की भी ज़रूरत नहीं है। ओके, आपने इस वीडियो देखा उसके लिए आपका धन्यवाद। कैसा लगा नीचे कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।